नमस्कार, जय हिंद। LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला में आपका स्वागत है। मैं हूं विवेक मिश्र। अभ्यास या स्वमूल्यांकन आपकी तैयारी का एक महत्वपूर्ण हिस्सा होता है। आप कितनी भी क्लास कर लें, कितने भी कॉन्सेप्ट समझ लें, लेकिन जब तक आप अभ्यास नहीं करते हैं, सवालों का, ऑब्जेक्टिव सवालों का अभ्यास नहीं करते हैं, तब तक आपकी तैयारी पूरी नहीं मानी जाती। तो इसीलिए हम जल्दी ही आपके लिए अभ्यास सीरीज लेकर आ रहे हैं, जिसमें हम लोग कोशिश करेंगे कि आए हुए सवाल आपके गलत न होने पाए। यहाँ इस अभ्यास सीरीज में हम ज़्यादा से ज़्यादा सवालों को शामिल करेंगे। उसको हम लोग बताते हैं एक बार आपसे कि कहाँ-कहाँ से हम अपने सवालों को कलेक्ट करेंगे, ताकि आपके पास एक बेहतर क्वेश्चन बैंक बन सके, उसको आप ज़्यादा बार तैयार कर सकें। और ज़्यादा बार तैयार करने के लिए आपको बार-बार वीडियोस को देखना पड़ेगा, उसको हमेशा सुनते रहना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लोग जो अपने सवालों का कलेक्शन लेंगे वो हम लोग लेंगे सिविल सर्विसेज परीक्षा में राजनीति विज्ञान, इतिहास और भूगोल। हम सबसे पहले आपको बताएं कि हमने टीजीटी 2016 के लिए आपको 15 से 20 अभ्यास सीरीज करवाया था, जो आप सभी लोगों ने उसको बहुत सराहा था और आप सभी के लिए बहुत बेनिफिशियल भी रहा था। लेकिन उसका दायरा राजनीति विज्ञान तक ही था। और इस बार हम लोग क्या करेंगे कि इस अपनी अभ्यास सीरीज को हम लोग इसका दायरा बढ़ाएंगे और दायरा बढ़ाने के लिए हम लोग इसमें इतिहास को भी शामिल करेंगे, भूगोल को शामिल करेंगे और आपका राजनीति विज्ञान रहेगा ही। तो इस तरह से इस बार हम लोग अभ्यास सीरीज अपनी तीन विषयों में शुरू करेंगे, जिसमें हम लोग सिविल सर्विसेज परीक्षा में आए हुए राजनीति विज्ञान के सवालों को सॉल्व करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ पर हम लोग पीसीएस के सवालों को लेंगे, जो कि आपको 2012 से पहले ऑप्शनल के रूप में पूछे जाते थे। फिर इसके बाद हम लोग टीजीटी के सवालों को लेंगे, पीजीटी के सवालों को लेंगे और कुछ हद तक हम लोग यूजीसी के सवालों को भी शामिल करेंगे। यहाँ पर आप एक आरपीएससी को भी देख सकते हैं और पीसीएस में आपके ऑल स्टेट के पेपर हम लोग यहाँ पर शामिल करेंगे, ताकि आपके लिए जितने भी ज़्यादा क्वेश्चंस हो सके वो सारे के सारे क्वेश्चंस आपके लिए महत्वपूर्ण हो, उसको आप तैयार कर सकें। इसके लिए हम लोगों ने क्या करना है कि 50 सवाल प्रतिदिन, 50 सवाल हम लोग इन तीनों विषयों पर अभ्यास करेंगे। लेकिन थोड़ी सी यहाँ पर बात एक है कि जो ये अभ्यास सीरीज वाले वीडियो मिलेंगे वो आपको gs forum with v.k. mishra channel पर नहीं, बल्कि LEARNING MANTRA का जो चैनल है उस पर आपको ये सारे वीडियो मिलेंगे। इसलिए उस चैनल पर आपको जुड़ने की आवश्यकता है और ये अभ्यास सीरीज आपको कंटिन्यूअसली करना है। मैं कोशिश करूंगा कि प्रतिदिन आपको इस पर वीडियो मिले हो सकता है विषम परिस्थितियाँ हमारे पास भी आती हैं, हम भी उसको झेलते हैं, तो कभी-कभी अगर हो सकता है कि 50 क्वेश्चन न बन पाए, या हो सकता है कभी-कभार को गैप भी हो सकता है, लेकिन पूरी कोशिश रहेगी पूरी कंटिन्यूटी के साथ हम आपके एग्ज़ाम तक इस अभ्यास श्रृंखला को जारी रखेंगे। तो आपको LEARNING MANTRA वाले चैनल पर अपडेट रहना है, वहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। हम इसमें कम से कम 2 घंटे का गैप रखा करेंगे ताकि एक विषय पढ़ने के बाद दूसरे विषय में आप आ सकें। यहाँ इस अभ्यास सीरीज में हम लोग इसके क्वेश्चन को पढ़ेंगे और आंसर देखेंगे। यहाँ पर डिस्कशन नाम की चीज़ नहीं रहेगी, क्योंकि आप क्लास लगातार कर रहे हैं, चाहे वो ऑनलाइन में कर रहे हैं चाहे ऑफलाइन में कर रहे हैं, और क्लास करने के बाद आपको ये अभ्यास काफ़ी बेनिफिट देगा, काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए और आपकी तैयारी एक नई ऊंचाई तक पहुंच जाएगी। तो इसी शुभकामनाओं और इसी उम्मीद के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। अगले वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।